हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question number 10। तो Question number 10 क्या दे रखा है, ये एक हमारी लीनियर इक्वेशन दे रखी है, इसको हमें सिंप्लीफाई करना है और फिर सॉल्व करना है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, चूंकि यहाँ पे ये डेसिमल दे रखा है तो डेसिमल को हम हटा देते हैं। तो डेसिमल को हटाते कैसे हैं, यहाँ पे जैसे अगर हम इस डेसिमल को हटाएंगे तो डेसिमल के बाद जितने नंबर हैं उतने जीरो लग जाएंगे नीचे। जीरो लग के मतलब वन जीरो जीरो करके, जैसे यहाँ पे वन लिखेंगे और डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं, वन टू, तो नीचे आ जाएगा हंड्रेड। अगर डेसिमल के बाद तीन नंबर होते तो यहाँ पे थाउजेंड आ जाता, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे अगर हम देखें तो डेसिमल हटाएंगे तो नीचे क्या आएगा, डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं, वन टू, तो ये आएगा हंड्रेड। तो ये क्या हो जाएगा, ये इंप्लाई करेगा twenty five upon hundred four F minus three is equals to five upon hundred ten F minus nine. यहाँ पे ये जीरो जीरो फाइव बचेगा, तो यहाँ पे जो जो फाइव से पहले जीरो दे रखे हैं उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे ये भी डिवीजन में दे रखा है हंड्रेड, ये भी डिवीजन में दे रखा है हंड्रेड, तो इसको हम इस तरह से कैंसिल आउट कर देंगे। ये क्या इंप्लाई करेगा, twenty five four F minus three is equals to five ten F minus nine. यहाँ पे ये फाइव जो है वो इसके मल्टीप्लिकेशन में दे रखा है, जब ये इधर आएगा तो ये डिवीजन में आ जाएगा, तो ये इंप्लाई करेगा twenty five upon five four F minus three is equals to, इधर क्या बचेगा, टेन एफ माइनस नाइन। अब यहाँ पे फाइव का टेबल पढ़ते हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे बचेगा five four F minus three is equals to ten F minus nine. अब यहाँ पे फाइव को हम अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या आएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एफ, फाइव थ्री ज़ा fifteen is equals to ten F minus nine. ये हमारी एक सिंपलेस्ट फॉर्म में आ गया। अब हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे, वेरिएबल्स को एक तरफ ले आते हैं। यहाँ पे ये ट्वेंटी एफ है, ये टेन एफ है, तो इस टेन एफ को हम इधर ले आते हैं, twenty F minus ten F. Numbers को हम राइट साइड में ले आते हैं, तो ये फिफ्टीन को राइट साइड में ले आएंगे तो ये फिफ्टीन माइनस नाइन। यहाँ पे ट्वेंटी एफ में से टेन एफ जाएगा तो ये टेन एफ बचेगा, फिफ्टीन में से नाइन जाएगा तो ये सिक्स बचेगा।
तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये टेन जो है वो इसके मल्टीप्लिकेशन में दे रखा है। जब ये इधर डिवीजन में जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, F is equals to six upon ten. अब यहाँ पे अगर हम इसका ये जीरो हटाएं तो यहाँ पे एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा। नीचे से जितने जीरो हटाते हैं ना उतने ही नंबर के बाद डेसिमल लग जाता है। यहाँ पे एक जीरो है, इसको ऐसे हटाया तो यहाँ पे एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा, और डेसिमल को अकेला नहीं छोड़ते हैं तो जीरो लगा देते हैं। तो ये इंप्लाई करेगा F is equals to zero point six, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।